हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। दोस्तों आप सभी लोगों का Sahani Classes में स्वागत है। दोस्तों आज हमने जो ये सिलेबस है, अभी हाल ही में टीजीटी और पीजीटी की जो कि वैकेंसी आई है, और जब से ये वैकेंसी आई है दोस्तों तब से काफ़ी डिमांड हो रही है और काफ़ी ज़्यादा दोस्तों कॉल भी आ रही है आप सबकी कि सर जो है सिलेबस बता दीजिए कि टीजीटी की सिलेबस क्या होती है, पीजीटी की क्या होती है। तो आपको मैं बता दूं दोस्तों, ऑलमोस्ट सिलेबस दोनों का सेम होता है, कुछ डिफरेंस ज़रूर है पीजीटी में, जो कि पीजीटी प्रवक्ता के लिए होता है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जिसको आप बोलते हो। उसमें दोस्तों आपको ये भी मैं बता दूं, काफ़ी लोग ये भी पूछ रहे हैं दोस्तों कि एलिजिबिलिटी क्या होती है। तो एमकॉम के लिए दोस्तों बीएड आपको नहीं लगता है, सिर्फ और सिर्फ आप पीजी होने चाहिए, एमकॉम आपका क्वालिफ जो है कंप्लीट होना चाहिए। और टीजीटी के लिए आ, जो नोटिफिकेशन है उसमें लिखा गया है कि आप जो है क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन के साथ यानी कॉमर्स बीकॉम के साथ आपका बीएड होना चाहिए। तो पहले तो सिर्फ बीएड ही रहता था, अभी उसमें एक और क्लॉज मेंशन किया गया है कि समकक्ष। तो वो समकक्ष क्या है, यानी कहने का मतलब बीएड के इक्विवेलेंट जो भी डिग्री होंगी उसे समकक्ष कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई दोस्तों। और पीजीटी में आप लोग ये मानो कि पीजीटी में कॉमर्स में एमकॉम की सिर्फ रिक्वायरमेंट है, बीएड की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बीएड अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब रही बात सिलेबस की, तो PGT COMMERCE की सिलेबस थोड़ी एडवांस तो है ही, उसको मैं बताऊंगा। और आज हमने सिर्फ टीजीटी का ही लिया है, लेकिन आपको बता दें दोस्तों जो सिलेबस है आपके आयोग का, यानी अधीनस्थ सेवा चयन, सॉरी आपके उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो है उसका जो सिलेबस है दोस्तों कॉमर्स टीजीटी का आप देखेंगे तो सिलेबस देखने में बहुत छोटा लगता है, ठीक है। लेकिन आपको मैं बता दूं जो चीज़ें उसमें नहीं भी है वो भी कुछ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको बता दूं कि कुछ चीज़ें हैं एडवांस, जब मैं पढ़ाने लगूंगा दिखाऊंगा आपको कि कहाँ से क्वेश्चंस एडवांस आते हैं। जैसे अभी हमने यहाँ बोर्ड पे भी लिखा है कुछ टॉपिक्स जो कि सिलेबस में आप देखोगे दोस्तों आपको नहीं मिलेगा, बट है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं दोस्तों सिलेबस, वो भी टीजीटी की सिलेबस, पीजीटी का हम नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे आपको, है ना। चलिए यहाँ देखते हैं, सबसे पहले हमने कॉमर्स का सेक्शन यहाँ पे लिखा है। कॉमर्स में अकाउंट का जो है लिया है, ठीक ना। अकाउंट का हमने से, जो है सेक्शन यहाँ बना दिया है दोस्तों। यहाँ पे क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट है, आपको क्या पूछा जाएगा एग्जाम में, वो मैंने प्रॉपर यहाँ पे लिखा हुआ है और अब मैं आपको ये भी बताऊँगा कि क्या पूछा जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर है बेसिक ऑफ अकाउंटिंग, मैंने अपने हिसाब से ये लिखा है, जो कि सिलेबस जो कि वहाँ पे हिंदी में लिखा गया है, तो चूँकि काफ़ी ज़्यादा उन्होंने लिखा, मैंने उसको समराइज फॉर्म में लिखा है। मैं बता दे रहा हूँ क्या क्या चीज़ें होती हैं। जैसे हमने लिखा है बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग, इस बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, जैसे प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग हुई, ठीक है, जिसको बोलते हैं सिद्धांत, ठीक ना।
और क्या हो सकता है, कॉन्सेप्ट्स हो सकते हैं, अवधारणाएं जिसको आप बोलते हैं, और कन्वेंशन मतलब परंपराएं, अवधारणाएं और आपका जो है परंपराएं, ठीक है। और जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स वगैरह जो होती हैं उसको नंबरिंग पूछे जाते हैं आपसे, और मीनिंग ऑफ अकाउंटिंग वगैरह हो गया है ना, ये हो गया। इसके बाद अकाउंटिंग प्रोसेस हो गया। इस टॉपिक की मैं बात कर रहा हूँ, बेसिक ऑफ, हमने लिखा है बेसिक्स ऑफ अकाउंटिंग, जो कि जो आधारभूत चीज़ें हैं, जैसे हमने बताया कि आपको क्या कॉन्सेप्ट्स हो गए हैं ना, और क्या स्टैंडर्ड्स वगैरह हो गए हैं, प्रिंसिपल्स हो गए हैं। और अकाउंटिंग प्रोसेस जैसे होता है कि रिकॉर्डिंग है, जर्नल है, और इसके बाद ट्रायल बैलेंस है, और आपका फाइनल अकाउंट है। ये सारी चीज़ें आपके बेसिक्स में आ जाएंगी, कवर हो जाएगी, ठीक है। जब आप ये सब चीज़ें कर लेते हैं, एडजस्टमेंट फाइनेंस फाइनल अकाउंट तक आप कंप्लीटली यहाँ पढ़ लेते हैं, बैलेंस शीट तक, चूँकि आप जानते हैं रिकॉर्डिंग में क्या होती है, और हमने कहा क्लासिफिकेशन होगा, और क्या होगा, ट्रायल बैलेंस बनेगा जिसको बोलते हैं समरी। ये सारी चीज़ें होने के बाद बैलेंस शीट आप बना लेते हो। इसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको, एडजस्टमेंट की चीज़ें पूछी जाएंगी, यानी समायोजन से चीज़ें पूछी जाएंगी। इसके बाद समायोजन जब आप लोग कर लेते हैं दोस्तों, इसके बाद और भी चीज़ें होती हैं। एरर्स एंड रेक्टिफिकेशन एक टॉपिक है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप देखेंगे टीजीटी हो या पीजीटी हो, ये सिलेबस जो मैंने लिखा है दोस्तों ये टीजीटी और पीजीटी बोथ के लिए है, कंप्लीट मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए ये भी है, ये भी है, और इधर भी टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए है। कुछ चीज़ें अभी बची हुई हैं, उसको मैं स्पेशल पीजीटी में जो सिलेबस बताऊंगा उसमें मैं आपको बता दूंगा, ठीक ना। यहाँ पर आप देखो पार्टनरशिप अकाउंटिंग है। पार्टनरशिप क्या होते हैं, जहाँ पर हमने बोला कि सॉरी, जैसे हमने बोलते हैं कि जहाँ पे टू आर मोर पर्सन क्या हैं, एक साथ एग्रीड होके क्या करते हैं, बिजनेस करते हैं, ठीक है। और क्या करने के लिए, प्रॉफिट शेयरिंग करने के लिए उसको हम लोग बोलते हैं पार्टनरशिप। एक एक्ट ही है 1932, उसके तहत सारी चीज़ें आपसे आपको पढ़नी है। जैसे एडमिशन ऑफ पार्टनर मतलब नए साझेदार का प्रवेश है ना, एग्रीमेंट डीड्स वगैरह क्या होते हैं, पार्टनर कोई रिटायर हो गया तब क्या होता है, डिजोल्यूशन जिसको बोलते हैं, वो सारी चीज़ें दोस्तों आपको पार्टनरशिप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बता दूं, टीजीटी हो या पीजीटी हो, सबसे बेहतरीन जो टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंपनी अकाउंट और पार्टनरशिप। आप किसी भी एग्ज़ाम का पेपर उठा लो, इसके पहले का आप देखेंगे इस पार्टनरशिप में दोस्तों कम से कम 10 से नीचे तो क्वेश्चन मिलेगा ही नहीं आपको। 10 से आपको 16-17 क्वेश्चन तक मिलते हैं इसमें, है ना। 16 से 17 तक, 20 तक भी क्वेश्चन आते हैं। इसका रीज़न मैं बता दूं कि partnership account plus business organisation, ये जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, चूँकि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा ये भी है ना, इन दोनों को मिलाकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो, तो पार्टनरशिप से कम से कम 10 से लेकर 16 से लेकर आपको बता दूं 20 क्वेश्चन भी आए हुए हैं। तो मैं इसका रेंज 16 ही रखा हूँ, एक जो है एवरेज में रख के, ठीक ना, यहाँ तक इतने क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका ये आता है कंपनी अकाउंट। कंपनी अकाउंट भी आपको इसी के हिसाब से क्वेश्चन, जितना रेंज इसका है उसी के रेंज में इसका भी क्वेश्चन आता है। लगभग आप मान लो 10 से 20 क्वेश्चन का रेंज इसका भी आप मान सकते हैं, इतना आया है पिछला। जब भी, भी पेपर उठा के आप देखेंगे, एनालाइज करेंगे दोस्तों, आपको पता चलेगा, क्योंकि ये भी क्या है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और प्लस ये दोनों मिलाकर क्वेश्चन कम से कम 10 से 20 क्वेश्चन के रेंज होते हैं ना, 10 से कम कभी आया भी नहीं है। यहाँ पर आपको कंपनी अकाउंट में क्या पढ़ना है, शेयर पढ़ना है, डिबेंचर पढ़ना है। यानी शेयर में हम लोग क्या देखते हैं कि हमारे पहले तो बेसिक्स, आप जब अगर कंपनी अकाउंट आप पढ़ने जाते हो तो सबसे पहले आप क्या पढ़ते हो, आप पहले पढ़ोगे मीनिंग। हमने एक डेमो भी अपलोड करी है कंपनी की, है ना, डेमो हमारी जो पहले लेक्चर डेमो की गई है उसमें आप देखिए ना, हमने बेहतरीन ढंग से आपको क्लासीफाई किया है, मीनिंग बताया है कंपनी का। तो आपको इसमें मिलेगा क्या कंपनी अकाउंट में, types of company, meaning of company. और यहाँ से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और आता है दोस्तों केस पर। जैसे एक केस पूछा गया था कि टर्कवांड संबंधित है, एक बार टीजीटी में ही पूछा गया था टर्कवांड संबंधित है, और उसी केस पर एक बार क्वेश्चन पीजीटी में भी आया हुआ था। टर्कवांड किससे संबंधित है मैं ये भी बताऊंगा, वो बेस करता है, जानते हैं कौन सा केस है, वो केस है दोस्तों कंपनी अकाउंट में memorandum of association and article of association को लेकर वो केस बना है, ठीक है। Royal British British bank versus Turquand करके वो क्वेश्चन पूछा गया था। जब आप केस नहीं पढ़ रहे पढ़े रहोगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि टर्कवांड क्या है। पूछा था सिर्फ इतना क्वेश्चन में ऐसा ही दिया, सिर्फ टर्कवांड संबंधित है, किससे संबंधित है आपको पता ही नहीं है, क्योंकि आपको केस नहीं पता रहेगा तो आप कर नहीं पाओगे। तो वो क्वेश्चन यहाँ से आया था। तो इसमें आप क्या पढ़ते हो, meaning of company, types of company, और इसमें क्या आप क्या पढ़ते हो, types of share, issue of share, forfeiture, re issue, ठीक ना, ये सारी चीज़ें आप कंपनी में पढ़ते हैं। और डिबेंचर पढ़ते हैं, डिबेंचर के टाइप्स पढ़ते हैं आप, और इसके बाद इसको री इशू करने का तरीका, ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। इसके बाद एक आता है दोस्तों रॉयल्टी। रॉयल्टी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंट्रोडक्टरी एक से दो क्वेश्चन यहाँ से रॉयल्टी यानी अधिकार शुल्क जिसको बोलते हैं, इंट्रोडक्टरी आता है इसमें। जैसे आप जो है इम्पोर्टेंट मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो है मिनिमम रेंट वगैरह क्या होते हैं वो पूछे जाते हैं रॉयल्टी से, वही बातें यहाँ भी आएगी। हायर परचेज में भी दोस्तों यहाँ पे इंट्रोडक्टरी हायर परचेज मतलब किराया क्रय पद्धति जो है वहाँ भी इम्पोर्टेंट चीज़ें ही पूछी जाती हैं, वो भी सिंपल इंट्रोडक्टरी पूछा जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपको जो है इंट्रोडक्टरी चीज़ें पूछी जाएंगी। ये, ये सब जो है आपको बता दें, ये एक से दो क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलेगा रॉयल्टी से, और हायर परचेज से भी एक से दो क्वेश्चन आता है, ठीक है। डिपार्टमेंटल भी वही स्थिति है, एक से दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन यहाँ से भी आपको मिल जाएगा।
एनपीओ देखिए, आप अगर टीजीटी का दोस्तों सिलेबस देखते हैं तो वहाँ पे एनपीओ आपको नहीं मिलता। नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन जिसको बोलते हैं गैर व्यापारिक संस्थाएँ जो होती हैं, ठीक है ना, या गैर लाभकृत संस्थाएँ जो होती हैं, वो आपको सिलेबस में नहीं मिलेगा। बट क्वेश्चन दोस्तों आप यहाँ देखेंगे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो आपके हैं, जो नॉन प्रॉफिटेबल हैं, वहाँ से क्वेश्चन दोस्तों आपको दो क्वेश्चन तीस तीन क्वेश्चन टीजीटी में देखने को मिलते हैं, ये जबकि ये सिलेबस में नहीं है, ठीक है, फिर भी पूछा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन भी। यहाँ से क्या है कि नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन में जैसे होता है हमारा कि इसमें बनता क्या, तीन स्टेटमेंट्स बनते हैं। एक तो आपका बनता है क्या रिसिप्ट एंड पेमेंट, दूसरा बनता है आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर, और तीसरा क्या बनता है बैलेंस शीट। तो इससे बेस क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से पूछे जाते हैं और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बन भी सकते हैं, पूछे भी जाते हैं। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन दोस्तों यहाँ बनते हैं। अपने आप में बहुत दमदार एक टॉपिक है जो कि अदर्स एग्जाम में इसके क्वेश्चंस आप देखेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा, और पीजीटी में तो क्वेश्चन इसका आता ही है। इसके बाद एक है दोस्तों bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement, bank समाधान, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी आप देखेंगे एक दो क्वेश्चन आपको मिलेगा। बिल्स ऑफ एक्सचेंज भी है जो कि आप देखेंगे ये सब चीज़ें सिलेबस में नहीं लिखा गया है, ठीक है ना, टीजीटी के सिलेबस में ये सब चीज़ें लिखा नहीं गया है, बट पूछता है हर बार, पेपर आप देखोगे मिलेगा। ब्रांच अकाउंट भी इंट्रोडक्टरी एक दो क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद ये रेशियो एनालिसिस और ये दो चीज़ें अकाउंट्स में हमने रख दिया है, बट अलग टॉपिक का है। रेशियो एनालिसिस आपका जो है फाइनेंशियल जो मैनेजमेंट अकाउंट होता है उससे है, लेकिन रेशियो एनालिसिस से भी दो से तीन क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं। और ब्रेक इवन पॉइंट जो है ये इकोनॉमिक्स में है, ठीक है ना, ये आपको बिजनेसमैन जो आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट अकाउंट है उसमें भी है और इकोनॉमिक्स में भी है ये चीज़ ब्रेक इवन पॉइंट। तो ये ब्रेक इवन पॉइंट पक्का है, आपको एक दो क्वेश्चन यहाँ से मिलता ही मिलता है। और रेशियो एनालिसिस, तो ये दोनों टॉपिक बहुत ही अच्छे टॉपिक हैं अपने आप में और यहाँ से आपको देखने को मिलता है क्वेश्चन, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको सिलेबस समझ में आ रही होगी, है ना, यही सारी चीज़ें हैं पूछा जाता है। अब आते हैं इधर, मैंने स्टैटिस्टिक्स लिखा है। स्टैटिस्टिक्स में आपको अगर आप देखेंगे दोस्तों तो आपको सिलेबस में ज़्यादा कुछ नहीं लिखा है, लेकिन क्वेश्चन आप देखोगे जो मैंने डिस्क्राइब किया है सब जगह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। चूँकि ये हम हमारा क्या है एनालिसिस किया हुआ है, चूँकि 2016 में भी मैंने पढ़ाया है, 2016 के बाद पहले भी हमने पढ़ाया हुआ है TGT PGT, तो उससे उसके एनालिसिस के बेस पे मैं बता रहा हूँ ये चीज़ें क्वेश्चन यहाँ से कैसे पूछे जाते हैं। जबकि सिलेबस आप देखोगे दोस्तों वहाँ पे आपको नहीं मिलेगा टीजीटी के। जैसे यहाँ पे हमने लिखा है meaning of and objects and function of जो है स्टैटिस्टिक क्या होता है, मीनिंग क्या होता है, ऑब्जेक्ट मतलब उद्देश्य क्या होता है, फंक्शंस इसके क्या है, कार्य जिसको बोलते हैं, मीनिंग ऑफ डाटा यानी जो उसको समंक बोलते हैं, आप डाटा को समंक बोलते हैं, डाटा का जो है क्या अर्थ होता है, ये कितने टाइप का होता है। जैसे टाइप्स की बात कर लें, हमारा जो है प्राथमिक जो है होता है डाटा, द्वितीयक होता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी डाटा जिसको आप बोलते हैं।
वो होता है। और इसका इम्पोर्टेंस क्या है, महत्व क्या है, कलेक्शन ऑफ डाटा, यानी हम लोग कलेक्शन कैसे कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। इसके बाद आता है दोस्तों ये सेंट्रल टेंडेंसी, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप इसको बोलते हैं। और यहाँ पर आप क्या पढ़ते हो, मीन, मीडियन, मोड्स वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। कहाँ पे, सेंट्रल टेंडेंसी में, ठीक ना। मीन, मीडियन, मोड हमने यहाँ पे डिस्क्राइब किया हुआ है। इसके बाद आता है पार्टीशन वैल्यू। ये पार्टीशन वैल्यू हुई, मतलब इसको विभाजक मूल्य बोलते हैं। ये भी आपके एग्जाम में यहाँ से भी एक आध क्वेश्चन आ जाते हैं। डिस्पर्जन होता है, डिस्पर्जन आप किरण जिसको आप बोलते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। स्क्वेनेस है, विषमता, ये हो गया। इसके बाद है कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, सहसंबंध जिसको आप बोलते हैं, ये आपको सहसंबंध से भी क्वेश्चन आपको दोस्तों अच्छा खासा मिलता है, एक दो क्वेश्चन मिल जाएगा। इंडेक्स नंबर है, निर्देशांक जिसको बोलते हैं, यहाँ से भी आपको एक आध क्वेश्चन आते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट जो है सबसे ज़्यादा ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ से आप देखोगे थ्योरेटिकल बेस्ड दोस्तों क्वेश्चन भी टीजीटी में पूछे जाते हैं। आपको ये भी चीज़ें बता दूँ, नाइन्टी परसेंट चीज़ें जो होती हैं, चाहे आपका अकाउंट हो चाहे ये हो, इसमें ज़्यादातर थ्योरी ही आपको देखने को मिलती है। अगर मैं कहता हूँ कि जैसे 125 क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो अगर हम कहते हैं 80 परसेंट थ्योरी आती है, 20 परसेंट दोस्तों प्रैक्टिकल आता है, तो वो 20 परसेंट जो प्रैक्टिकल होगी, मैं ऐसे ही सिंपल से कह दूँ कि 100 क्वेश्चन पकड़ लो, 100 में 20 क्वेश्चन अगर प्रैक्टिकल आ गया तो वो आपके लिए वही तो आपको क्वालिफाई कराता है, थ्योरी तो सब पकड़ लेते हैं, ठीक ना। तो ये चीज़ें हो गई। अब ऑडिट में आते हैं दोस्तों। ऑडिट में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, मीनिंग आपको पढ़ना है, ऑब्जेक्ट्स पढ़ना है, इंपॉर्टेंस इसका महत्व पढ़ना है, और वाउचिंग पढ़ना है आपको, और वेरिफिकेशन, ठीक है, वाउचिंग एंड वेरिफिकेशन जिसको आप सत्यापन बोलते हैं, प्रमाणन बोलते हैं, ठीक ना। ये सारी चीज़ें आपको ऑडिट में पढ़ना है अंकेक्षण में। बात करते हैं यहाँ पे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, अपने आप में अच्छा टॉपिक है, थ्योरेटिकल बेस्ड बिजनेस टॉपिक, इसका नाम क्या है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट, यानी दो टॉपिक्स को ही पकड़ के रखा है। वैसे देखोगे आप इंटरमीडिएट्स वगैरह में जो पढ़ा, पढ़ाए जाते हैं बीकॉम में, तो वहाँ पे आप देखोगे ना कि business management, principle of management एक अलग टॉपिक ही है और ऑर्गेनाइजेशन एक अलग टॉपिक है। तो यहाँ से चीज़ें, दो चीज़ों को अपने आप अंदर ये समाहित किया हुआ है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से थॉट वगैरह दोस्तों बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं। जैसे मैनेजमेंट में हम लोगों ने देखा है कि एफ, एफ डब्ल्यू टेलर हो गए, ट्रकर हो गए, उनके जो है थॉट्स वगैरह दोस्तों आपसे पूछे जाते हैं और अच्छा खासा यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक ना। तो यहाँ पे आप देखो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में जो हमारा ट्रेड है, व्यापार है, कल्चर है, मतलब कल्चर वहाँ की क्या रीतियाँ हैं हमारे बिजनेस में, ठीक ना। आ, ये चीज़ें हो गई। मीनिंग ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, स्कोप हो गया, यानी ऑर्गेनाइजेशन का क्या अर्थ होता है, उसका क्षेत्र क्या है, स्कोप क्या है। टाइप्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, यानी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के प्रकार कितने हैं, है ना।
और इसके बाद बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के टाइप्स की बात कर लिया जाए, जैसे पार्टनरशिप हो गया आपका, सोल प्रोप्राइटर हो गया, कंपनी हो गया, है ना, फर्म्स वगैरह जो होगी, ये सब क्या है हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है। तो कितने टाइप्स के हैं वो चीज़ें आपसे पूछा जाता है यहाँ पे। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे है पॉल्यूशन, मैंने लिखा है पॉल्यूशन, यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग सही कर लेना। Pollution in environment and industry, pollution in environment and industry, हमने पॉल्यूशन इन इन्वायरमेंट का मतलब जो हमारे पर्यावरण में क्या प्रदूषण है, और एंड इंडस्ट्री, और उसका जिसे होता है ना कंपेयर करना है, यानी कि पॉल्यूशन इन इन्वायरमेंट वर्सेस, हाँ अगर हम बोल दें इंडस्ट्री तो ज़्यादा बेहतर होगा कि इंडस्ट्री की वजह से, इंडस्ट्री और एनवायरनमेंट में हमारा जो प्रदूषण है उसमें हमें क्या करना है, उसका एक कंपैरेटिव जो है अध्ययन करना पड़ता है, ठीक है। क्योंकि इंडस्ट्री की वजह से हमारे पर्यावरण में क्या क्या प्रदूषण होते हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ को पढ़ पढ़ने के और देखने को मिलता है। आता है फिर इसके बाद डोमेस्टिक एंड फॉरेन ट्रेड्स वगैरह क्या हैं, घरेलू और विदेशी जो हमारे व्यापार हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएगी। Nature of management and importance, अब मैनेजमेंट की बात हो रही है कि नेचर ऑफ मैनेजमेंट, हमारे मैनेजमेंट का क्या है प्रकृति और उसकी क्या महत्व है, इंपॉर्टेंस हो गया। वेरियस थॉट्स हो गए, मैंने जो पहले बता दिए थॉट्स रिगार्डिंग मैनेजमेंट, यानी प्रबंध से संबंधित जो भी वेरियस थॉट दिए गए हैं वो सारी चीज़ें आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में, और एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन थॉट से ही पूछ लिया जाता है। इसके बाद है प्लानिंग हो गया, स्टाफिंग हो गया, मोटिवेशन हो गया, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में मिलेगा सारी चीज़ें। कोऑर्डिनेशन मतलब समन्वय हो गया, कंट्रोल हो गया जिस पर नियंत्रण किया जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन पर, एम्प्लॉइयों में, काम में, जिस भी तरीके का आपको करना हो, क्या मैनेजमेंट या कंट्रोल, ठीक है, वो सारी चीज़ें। फिर इसके बाद हमने यहाँ शॉर्ट में हमने लिख दिया है इकोनॉमिक्स एंड इकोनॉमी, चूँकि इकोनॉमिक्स में दोस्तों सारी चीज़ें आती हैं। इकोनॉमिक्स मतलब होता क्या है कि इकोनॉमिक्स दोस्तों दो टाइप का होता है, बताया गया है कि जो हम लोग बोलते हैं इकोनॉमिक्स, ठीक है, और इकोनॉमी, ये दोनों चीज़ें क्या हैं, डिफरेंट हैं। इकोनॉमिक्स क्या होता है कि हम जो है किसी भी बिजनेस, किसी भी व्यवसाय से संबंधित उसके उत्पादन, उसके यूनिट्स के, उसके प्राइस का निर्धारण कैसे करना है, क्या जो है हमारा क्षेत्र होना चाहिए जिसमें हमें प्रोडक्शन करना चाहिए, जिसमें आप पढ़ते हैं लोच वगैरह पढ़ते हैं, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड्स वगैरह पढ़ते हैं, ठीक है ना, वो सारी चीज़ें आप मार्केट के बारे में पढ़ते हैं, वो सारी चीज़ें हमारी कहाँ मिलती हैं, इकोनॉमिक्स में मिलती हैं, जिसको बोलते हैं आप सैद्धांतिक अध्ययन कहाँ पे करते हो, आप अर्थशास्त्र में करते हो, ठीक है। और उसका जो है, जो हम लोग प्रैक्टिकल काम करते हैं उसके बारे में जो हम लोग अध्ययन करते हैं वो हमारा क्या है, प्रिंसिपली जो हम लोग स्टडी करते हैं, या बोले तो हम लोग सिद्धांत का अध्ययन करते हैं, वो हमारा क्या होता है, अर्थशास्त्र होता है। जबकि इसी सिद्धांत का जब हम व्यवहारिक अध्ययन करते हैं, इकोनॉमी में अर्थव्यवस्था कहा जाता है। जैसे हमने कहा कोई एक कंपनी है उत्पादन की, तो उत्पादन कैसे करना है, उसका प्राइस क्या निर्धारण करना है, ठीक है, कौन सा मार्केट चूज करना है, कौन सा नहीं करना है, ठीक है, किस पॉइंट पर उसे अपना जो है प्रोडक्शन को ब्रेक डाउन करना है, किस पर जो है इसको अपने प्रोडक्शन को बढ़ाना है, ये सारी चीज़ें हम लोग कहाँ पढ़ते हैं, अर्थशास्त्र में पढ़ते हैं। फिर उसका देखो सेम एक ही चीज़ का एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे कि मान लो अगर कंपनी ने प्रोडक्शन कर दिया तो उस उत्पादन का हमारी अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है, तो वो इकोनॉमिकल हम लोग जो है बिहेवियरल अध्ययन करते हैं। कहाँ पढ़ते हैं वो, इकोनॉमी में पढ़ते हैं। वहाँ पे हम लोग बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। वहाँ पर हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग कृषि से संबंधित चीज़ें पढ़ेंगे, हम लोग बेरोजगारी से संबंधित चीज़ें पढ़ेंगे, हमारे अर्थव्यवस्था की स्थिति क्या है वो हम लोग पढ़ेंगे, डेवलपमेंट्स क्या है वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे, है ना, मॉनेटरीज वगैरह हो गई, इन्फ्लेशन वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें हम लोग मौद्रिक अर्थव्यवस्था जिसको आप बोलते हैं, और इन्फ्लेशन मुद्रास्फीति वगैरह हो गई, नेशनल इनकम वगैरह हो गया, ये सब हम कहाँ पढ़ने वाले हैं, ये सब इकोनॉमी में पढ़ने वाले हैं। अब आया मनी एंड बैंकिंग, तो बैंकिंग में भी दोस्तों क्या होती है, बैंकिंग भी बहुत अच्छा टॉपिक है और मुद्रा से संबंधित एक इंट्रोडक्टरी है। मुद्रा तो एक छोटा सा टॉपिक है, बट बैंकिंग जुड़ने की वजह से लंबा हो जाता है ना, पूरी बैंकिंग आपको पढ़नी है कि कितने टाइप्स के हमारे, चूँकि ट्रेडिशनल पढ़ना है, अभी जो चेंजेज आपको हुए हैं करेंटली में तो वो भी आप अपडेट में करके रख सकते हैं, बट हमें जब भी पढ़ना है ट्रेडिशनल चीज़ें पढ़नी है कि हमें पीछे के सारी चीज़ें पढ़नी है कि पहले 1900 जो है 21 में कौन सी बैंक थी, बाद में जो है जैसे इंपीरियल बैंक था, तो इंपीरियल बैंक के पहले वो कितने बैंकों को मिलाकर बना था, ठीक ना। इसके बाद फिर उसको बाद में क्या किया गया, एसबीआई में कन्वर्ट किया गया राष्ट्रीयकरण करने के बाद। फिर हमारी बात करते हैं 1935 में जैसे हमारी आरबीआई थी, आरबीआई बनी है तो किस एक्ट के तहत बनी है, कौन कौन से जो है आयोग उस पर जो है काम किए थे आरबीआई को डेवलप करने के लिए, ठीक है। फिर आरबीआई से चूँकि आरबीआई नहीं थी तो उसका काम यानी सेंट्रल बैंक की तरह काम करने वाला कौन सा बैंक था, जैसे इंपीरियल हो गया, ठीक है। इंपीरियल बैंक में कौन कौन सी बैंकें आई थी, तीन, 1806, 1840, 1843 में जो बैंकें थे, बैंक ऑफ जो है bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras, ये तीनों बैंकें मिला कर क्या बनी, इंपीरियल बनी, ठीक है। ये सारी चीज़ें बैंकिंग से संबंधित आपको पढ़ना। फिर आपका आरबीआई जब आया 1935 में, राष्ट्रीयकरण हुआ उन्नीस सौ उनचास में, 55 में आपका जो है रिजर्व बैंक, सॉरी इसका एसबीआई का जो है मतलब इंपीरियल बैंक का राष्ट्रीयकरण करने के बाद एसबीआई किया गया। उसकी कौन कौन सी सहायक बैंकें थीं, है ना, और उसके पहले भी कौन कौन सी बैंकें थी, सारी चीज़ें हम लोगों को दोस्तों बैंकिंग में पढ़नी पड़ती है। और हम लोग पढ़ते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी जो होती है, रिजर्व बैंक की, कैसे वो मुद्रास्फीति को कंट्रोल करती है, क्या-क्या उसकी नीतियाँ होती हैं, कौन सा मैकेनिज्म वो फॉलो करती है रिजर्व बैंक मुद्रास्फीति को, यानी कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। सारी चीज़ें दोस्तों हम लोग कहाँ पढ़ने वाले हैं, इस बैंकिंग में भी बोलो और या फिर इकोनॉमी बोलो, दोनों में ये चीज़ें मिलती हैं, तो आप एक जगह पढ़ लोगे दोनों हो जाएगी। तो ये इसलिए हमने समराइज फॉर्म में रख दिया हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को सिलेबस बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ले ली है टीजीटी का, और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो गया होगा। इससे इससे बाहर दोस्तों आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और चूँकि बहुत सारे लोगों ने डिमांड किया तो हाईली डिमांड पर दोस्तों, बहुत ज़्यादा डिमांड होने पर मैंने ये प्रेजेंट किया। अदरवाइज़ मैं सिलेबस तो चर्चा ही नहीं करता, सीधे टॉपिक पे पढ़ता हूँ और जो टॉपिक मैं उठाता हूँ उसी का सिलेबस बताता हूँ, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हो गई। तो आप ये सिलेबस स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसकी, और आप नोट भी कर सकते हैं चीज़ों को और समझ सकते हैं। और आपको बता दूं दोस्तों, हमारी क्लास एक नवंबर से स्टार्ट होने को है और Demo class दोस्तों चल रही है। जिस भी साथी या दोस्त को, फ्रेंड्स को ज्वाइन करना हो वो ज्वाइन कर सकता है। ऑफ़र में चल रहा है बैच, आपको बता दूं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। पचास स्टूडेंट तक मैंने ऑफ़र दे रखा है, इसके बाद ऑफ़र ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना। और कॉमर्स का दोस्तों चूँकि कम्प्लीटली आपको जो है सारी चीज़ें मिलेंगी, हर तरीके से आपको सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। इसके बाद जो है हर संडे संडे आपको टेस्ट मतलब प्रैक्टिस कराए जाएंगे या टेस्ट कराए जाएंगे। और टॉपिक वाइज मैं गारंटी करता हूँ दोस्तों, जिसको भी डाउट हो, मैं तो सीधे कहता हूँ, मैं बाद में बात करता हूँ कि आप मुझसे ज्वाइन करो। मैं तो पहले ये कहता हूँ आप किसी और से पढ़ लो फिर मुझसे पढ़ो, सिंपल सी बात है, ठीक है। आप किसी और से पढ़ सकते हैं फिर मुझसे पढ़िए। तो ये चीज़ें हैं। और रही बात पढ़ाने और पढ़ने का, तो जिसकी भाषा आपको समझ में आती है, जिस व्यक्ति की लैंग्वेज आपको समझ में आती है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। बाकी मेरी तो सिंपल सी बात है, आपको अच्छा लगा आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपका वेलकम है, आपका स्वागत है और पूरी सपोर्ट मेरी रहेगी, हर तरीके की सपोर्ट रहेगी आपको। और दोस्तों आपको बता दें, मेरे चैनल को आप अगर सब्सक्राइब किए रहेंगे, बेल आइकन प्रेस किए रहेंगे, तो आपको जो भी वीडियोस रहेंगे अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलता रहेगा। अब बात करते हैं दोस्तों फ़ीस की, तो फ़ीस जो हमारी है वो हमारी फ़ीस है दोस्तों साढ़े पाँच हज़ार मैंने अभी रखी है। पचास स्टूडेंट तक के लिए हमने ऑफ़र भी दे रखी है, पैंतीस सौ रुपये में आपका एडमिशन हो जाएगा। और इसके बाद दोस्तों मैं फ़ीस बढ़ा देने वाला हूँ, ठीक है। जहाँ भी सौ स्टूडेंट हमसे जुड़ जाएंगे तो वो साढ़े पाँच हज़ार की फ़ीस जो होगी वो बढ़ जाएगी, साढ़े सात हज़ार हो जाएगी। और साढ़े सात हज़ार दोस्तों ये फ़ीस है, लगभग सबका आप देखोगे साढ़े सात हज़ार, साढ़े छः हज़ार फ़ीस है। और ऑफलाइन में दोस्तों आठ हज़ार फ़ीस होती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हो गई। और आपको ऑफ़र में है पैंतीस सौ में आपको मिल जाएगा। और सबसे बड़ा पॉइंट हमने आपको प्लेटफॉर्म जो दे रखा है वो दे रखा है कि आप जो है इंस्टॉलमेंट फैसिलिटीज़ हमारे यहाँ अवेलेबल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है।
ठीक है दोस्तों, थैंक यू आप सभी को। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। सिलेबस मैंने कम्प्लीटली डिस्क्राइब किया है, आप डेमो ले सकते हैं, मुझसे संपर्क कर सकते हैं अगर किसी को क्लास ज्वाइन करना है तो। ठीक है दोस्तों, थैंक यू आप सबको।